प्रणाम स्टूडेंट, कैसे आप सब लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे। देखिए लास्ट क्लास में हमने आपसे आयनिक क्रिस्टल्स के बारे में चर्चा की थी। हमने बताया था जो क्रिस्टल है पांच प्रकार के होते हैं, कौन कौन से? आयनिक, कोवालेंट, मेटेलिक और मोलिकुलर और हाइड्रोजन। ये जो तीन हैं ये प्राइमरी होते थे, आयनिक, कोवालेंट और मेटेलिक। मोलिकुलर और आपका हाइड्रोजन ये होते थे सेकेंडरी बॉन्ड्स, ये आपको पता है। आज की क्लास में हम जो आपसे चर्चा करने वाले हैं, हम चर्चा करने वाले हैं कोवालेंट क्रिस्टल की। आपको इसमें एक छोटी सी बात समझनी पड़ेगी। सर क्या? चलो अगले पेज पर समझाता हूं। ठीक, आपने NaCl देखा था सर? देखा था। अगर हम इसके इलेक्ट्रॉन डायग्राम करना के इसे तोड़ने की कोशिश करें तो हमें पता चलेगा Na के तो बाह्य अष्टक में, बाह्य ऑक्टेट में एक इलेक्ट्रॉन होता है, Cl में सात होते हैं, तीन तीन चार एक सात। अब आपको पता है इलेक्ट्रॉन बाह्य ऑक्टेट मतलब एटम बाहर का अष्टक पूर्ण करना चाहता है, यानी कि आठ इलेक्ट्रॉन करना चाहता है, तो ये तो इसे आठ करने तो सात लेने पड़ेंगे और इसे आठ करने तो इसे एक लेना पड़ेगा। तो आसान क्या है, यो सात ले ले या एक दे दे। सर एक देना आसान है, सात लेना तो बहुत मुश्किल है। तो ये क्या करेगा, ये इसे ऐसे डोनेट कर देगा। तो Na ने जब डोनेट कर दिया तो इस पे प्लस आ गया और Cl पे सात इलेक्ट्रॉन आ गए, तीन तीन चार एक सात, और Cl ने लिया है तो क्या बना लेगा, माइनस। ये तो आपको पता है इसमें क्या करा, इसमें डोनेशन हुआ। डोनेशन क्या हुआ, दान हुआ, दान एक इलेक्ट्रॉन का, समझ गए। लेकिन इससे उलट यहां आओ, हमने ऑक्सीजन सुना है सर, सुना है, O2 कौन से नंबर पे आता है, छठे नंबर पे। याद होगा ओए सुमित से टीपो, यही तो था। तो हमें बाकी चीजें तो याद नहीं रखनी, हमें तो केवल O2 की चर्चा कर रहे हैं, O2 को समझते हैं। छठे नंबर पे आता था। अगर हम इनका इलेक्ट्रॉनिक डायग्राम खींचे तो कैसे खींचेगा, एक ऑक्सीजन ये रहा, एक ऑक्सीजन ये रहा, इस ऑक्सीजन पे कितने इलेक्ट्रॉन है, छह, एक दो तीन चार पांच छह। इस पे कितने हैं, एक दो तीन चार पांच छह, हो गए दोनों पे छह छह। अब एक बात सिंपल सी खोपड़ी दौड़ाओ, इनमें बॉन्डिंग बनानी है तो इलेक्ट्रॉन को डोनेट करने के लिए अगर ये दो डोनेट कर देता है तो इसके तो आठ पूरे हो जाएंगे, लेकिन इसके तो चार रह जाएंगे, जो कि गलत है। इसे भी अपने क्या करने, बाह्य अष्टक में आठ ही करने हैं, या तो सारे डोनेट कर दे।
इससे पहले वाले में आठ हो जाएंगे, यो खाली हो जाएगा, खत्म कहानी इसकी। लेकिन क्या हो रहा, यहाँ तो यो डोनेट कर दे तो भी कोई काम नहीं हो रहा। तो ये क्या करते हैं, ये कहते हैं चल भाई तू भी गरीब मैं भी गरीब, यो सामने वाला हमें तोड़ेगा बहुत, तो हम क्या करते हैं एक दूसरे से बॉन्डिंग कर लेते हैं, साझेदारी कर लेते हैं, दोनों मिलकर सामने वाले को धोएंगे। तो यहाँ पे सेम वही कहानी होती है, जैसे ये ऑक्सीजन है, ये भी ऑक्सीजन है, इसमें कितने इलेक्ट्रॉन है, छह, एक दो तीन चार पांच छह, इसमें कितने, एक दो तीन चार पांच, हो गया। इसने कहा भाई ऐसे साझेदारी कर ले, तू दो मेरे रख ले और मैं भी दो तेरे, ऐसे बीच में रख लो। अब देखो इस वाले ऑक्सीजन पे कितने, दो चार छह आठ, इस वाले ऑक्सीजन पे कितने, आठ। इन्होंने किसी से लिया या दिया नहीं है, इन्होंने साझेदारी कर ली। और आपने सुना होगा वो मेरा कलीग है, मतलब सह, मेरे साथ काम करने वाला है। कलीग के स्पेलिंग में सी ओ आता है, छोड़ दो। कोऑपरेशन मतलब संयोग, तो उसमें भी सीओ आता है, तो जहां भी सीओ जुड़ जाए वहां एक तरीके का मतलब साझेदारी से, साथ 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 चलने से। तो इनके नाम ही क्या है, कोवालेंट, यानी कि एक दूसरे से साझेदारी करके चलते हैं, जैसे इन्होंने कर ली। डोनेशन किसमें होती थी बेटा, इससे जो पहले पढ़े थे हमने आयनिक, इनमें क्या होगा, एक साझेदारी होगी। तो हमने यही सब लिखा हुआ है, आप स्क्रीनशॉट ले लो पहले कोवालेंट क्रिस्टल्स के बारे में क्या लिखा है, the crystal which have covalent bond, way crystal जिनके बीच कोवालेंट बॉन्ड हो, अमोंग देयर कॉन्स्टिट्यूट एटम्स, उनके जो कॉन्स्टिट्यूट एटम मतलब जिनसे मिलके बना है, जैसे O2 किससे बना, O से, ऑक्सीजन से, तो उनके जो दो कॉन्स्टिट्यूट एटम क्या हो गए, दोनों ऑक्सीजन ही हो गए, उनके बीच कोवालेंट बॉन्ड हो, तो ऐसे क्रिस्टल क्या कहलाता है, covalent crystal. Sir covalent crystal वे है जिनके बीच कोवालेंट बॉन्ड हो, ये तो आपने वो बता दिया सर गरीब कौन है जो इन पे पैसा ना हो, इसे परिभाषित कैसे करोगे। तो अब देखो हमने बता दिया कोवालेंट क्रिस्टल वे हैं जिनमें कोवालेंट बॉन्ड होता है। कोवालेंट बॉन्ड क्या हो सर, यो रहा, एक कोवालेंट बॉन्ड इज फॉर्म्ड, मतलब जो कोवालेंट बॉन्ड है वो बनता है बिटवीन टू सिमिलर और डिसिमिलर एटम्स, एक जैसे या अलग एटम्स के बीच, having a deficiency of an equal number of electrons, जिनके पास इक्वल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की कमी हो। मतलब सर जैसे हमने O2 लिया था, इसके पास भी दो की कमी थी, इसके पास भी दो की कमी थी। अगर मान लो ऐसा होता इसके पास दो की कमी होती, इसके पास एक की, तो साझेदारी नहीं हो पाती चांद मेरे, क्योंकि दोनों बराबर की साझेदारी करते हैं। कहते हैं ना शादी बराबर के में होनी चाहिए, ना अपने से ऊपर हो ना अपने से नीचे, तभी शादी लंबे समय तक चलती है। तो देखो मॉलिक्यूल्स एटम्स भी इस बात को जानते हैं कि जो साझेदारी करनी है वो साथ वाले से करनी है, ना ऊपर वाले से ना नीचे वाले से, मतलब इक्वल डिफिशियंसी होनी चाहिए, बराबर कमी होनी चाहिए। In these crystals one और मोर, इन क्रिस्टल में एक या अधिक इलेक्ट्रॉन्स ऑफ टू एडजेसेंट एटम, दो एडजेसेंट एटम से सटे हुए एटम से एक या दो Electron are shared equally, बराबर शेयर होंगे। अगर यो एक इलेक्ट्रॉन दे रहा तो यो भी एक ही देगा, यो दो इलेक्ट्रॉन दे रहे तो यो भी दो ही देगा। ऐसा नहीं इसने दस रुपए दे दिया यो दो रुपए दे रहा, नहीं भाई, बिजनेस बराबर का करना, तू दस देगा तो मैं भी दस दूंगा, समझ गए? ठीक। The resulting bond is known as covalent bond. तो ऐसा ही बॉन्ड क्या कहलाता है? कोवालेंट बॉन्ड कहलाता है। The simplest example of covalent bond या शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन, यानी कि जो कोवालेंट बॉन्ड का जो सिंपलेस्ट एग्जांपल है। कोवालेंट बॉन्ड क्या होता है? Sharing of electron is the H two molecules. क्या है? हाइड्रोजन मॉलिक्यूल इसका सबसे सिंपल एग्जांपल है। एच टू एच टू एक एक की शेयरिंग, ठीक। डायमंड सी, सी मतलब डायमंड कार्बन से बनता है, आप पहली यूनिट में पढ़ चुके हैं, तीसरी यूनिट चल रही है। Silicon, germanium and silicon carbide S I C are the example of covalent crystal. ये क्या है? कोवालेंट क्रिस्टल के एग्जाम्पल हैं। The formation of oxygen and nitrogen molecules are examples of double and triple covalent bond respectively. Sir मतलब डबल ट्रिपल, अरे दो इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग हो रही है तो डबल बॉन्ड आता है। जब भी तो आपने देखा होगा ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड लगता है, तीन की आती है नाइट्रोजन पर तीन की शेयरिंग होती है तो ट्रिपल बॉन्ड आता है। तो यही तो लिखाया कि जो आपका ऑक्सीजन और नाइट्रोजन है डबल और ट्रिपल बॉन्ड की शेयरिंग करते हैं रेस्पेक्टिवली, मतलब क्रम से ऑक्सीजन डबल की और नाइट्रोजन ट्रिपल की। तो यहाँ पे कोवालेंट बॉन्ड की थ्योरी खत्म। अब इसकी छोटी सी प्रॉपर्टीज है, प्रॉपर्टीज देख लो आप। प्रॉपर्टीज क्या कहती है? Covalent crystals are very hard. ये क्या होते हैं? बहुत हार्ड होते हैं। किसकी तरह? आयनिक की तरह। Since the bond is very strong. Example diamond. अरे डायमंड देखो, डायमंड तो सबसे हार्ड हो गई और डायमंड आ नहीं रहा, तो ये क्या होते हैं? बहुत ज्यादा हार्ड होते हैं, क्या सख्त होते हैं ये हमारी तरह, पिघलना नहीं है। देखो यो वाली लाइन इंपॉर्टेंट है, जैसे उसमें थी, उसमें क्या थी इंपॉर्टेंट? जो आयनिक क्रिस्टल होते हैं ऑर्डिनरी टेम्परेचर पे वे क्या होते हैं? इंसुलेटर। लेकिन जैसे टेम्परेचर बढ़ाते हो उनकी कंडक्टिविटी भी बढ़ने लगती थी। लेकिन इसमें कहानी अलग है, इसमें सब मिक्स होता है। The conductivity of covalent crystal varies, मतलब बदलती रहती है ओवर अ वाइड रेंज, बहुत बड़े पैमाने पे इनकी बदलती रहती है। जैसे diamond is a good insulator, जो डायमंड है वो एक अच्छा कुचालक हो गया। Whereas germanium and silicon are semiconductor, आपको पता है जर्मेनियम सिलिकॉन अर्धचालक होते हैं, आपने इलेवन ट्वेल्थ में ही पढ़ा है। और एक होता है ग्रेटिन, ये रहा, is almost conductor. Sir grating क्या होता है? एक तरीके का पदार्थ ही है, किस तरह का दिखता है अभी आपको दिखाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। The conductivity increases with increasing temperature, इसमें भी सेम कहानी की टेम्परेचर बढ़ने के साथ इसकी कंडक्टिविटी बढ़ेगी। They have low melting and boiling point, इनका भैया लो होता है।
क्या? मेल्टिंग और बॉइलिंग पॉइंट, बीपी लो की बात नहीं कर रहा, ठीक। These crystals are generally insoluble in ordinary liquids, मतलब ये ऑर्डिनरी लिक्विड में घुलते नहीं है, ठीक है, सामान्यतः नहीं घुलते, but soluble in ether and benzene. जो पोलर होते हैं जैसे बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स, उसमें ये घुल जाते हैं। They are not transparent for visible light, way visible light के लिए ट्रांसपेरेंट नहीं होते, उसका उल्टा वे होते हैं। अब आपको एक बार ग्रेटिन देखता हूं, अगर खुल गया यहां पर जी आर ए वाई ग्रेटीन, यो सर्च करके देखते हैं हम, अगर इसे हम सर्च कर पाए तो। यो तो यार रुको एक सेकंड, यहाँ सर्च करते हैं ना, आपको दिखाते हैं अगर सर्च कर पाए हम ग्रेटीन, अगर गूगल पे मिल गया ना तो कल को मैं आपको इसकी एक डिटेल में बता दूंगा। लेकिन समस्या तो ये है आप पूछते ही नहीं हो यार सर्च का ऑप्शन कहाँ है। एक बार सर्च करके देखते हैं ग्रेटीन क्या होता है। आ गया, व्हाट इज ग्रेटीन। अरे खुल जा सिम सिम, नेट स्लो है। ये रहा देखो, टीन जो हल्का सा ग्रे कलर का होता है, दिख रहा है सर, दिख रहा है। Tin is a chemical element, it has simple S N and atomic number 50। Net चल गया, चल गया, चल गया, चल गया। चलो नेट स्लो है, आप खुद देख सकते हो, ठीक है। चलो टीन जो ग्रे कलर का हो, सिंपल बेसिक फंडा आप समझ गए हो, इसमें कोई रॉकेट साइंस वाली बात थी नहीं। आप भी गूगल कर लेना, यहाँ पे नेट सही से नहीं चल रहा है, ठीक है। अब आप समझ गए कौन कौन सा आयनिक क्रिस्टल, कोवालेंट क्रिस्टल। कल की क्लास में मेटेलिक क्रिस्टल चर्चा करेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, प्रणाम, शुभ संध्या।